नमो नमः नमः संस्कृताय। मैं मेधा एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करती हूँ अपने यूट्यूब चैनल में। आशा है कि आप सभी लोग अच्छे होंगे। आरपीएससी के द्वारा संस्कृत शिक्षा विभाग के स्कूल लेक्चरर की भर्तियाँ फिर से निकाली गई हैं और दोबारा से फॉर्म भरवाए जा रहे हैं और उन फॉर्म की परीक्षा अभी जल्दी में ही होगी तो उसके लिए आपको तैयारी अभी से करनी है। परीक्षा फॉर्म तेरह जनवरी से भरने शुरू हो चुके हैं तो जल्दी से जल्दी आप अपनी परीक्षा फॉर्म को भरने की प्रक्रिया को पूरा कीजिए और तैयारियों में लग जाइए। ये मान करके चलिए कि ये आपके लिए एक सुनहरा मौका है और इसे हमें अपने हाथ से नहीं जाने देना है। और तैयारी आप जब भी करें तो यही सोच कर करें कि अभी नहीं तो कभी नहीं। यह 2020 आपके लिए मंगलकारी हो, यही मेरी कामना है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर आपको बताना चाहती हूँ कि अगर आप किसी भी परीक्षा की तैयारी करते हैं तो सबसे पहले आप उसके सिलेबस को अच्छे से पढ़ें। अगर आप सिलेबस अच्छे से पढ़ लेते हैं तो आप मान कर के चलिए कि आप अपना 30 से 40 प्रतिशत सिलेबस को कवर कर लेते हैं, उसे याद कर लेते हैं और आपकी तैयारी अब बचेगी कितनी? 70 प्रतिशत। तो बस वही आपको तैयारी करनी है और सिलेबस के अतिरिक्त आपको कुछ भी नहीं पढ़ना है। तो सबसे पहले आज मैं आपको यहाँ पर संस्कृत साहित्य का सिलेबस बताना चाहूँगी। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर सबसे पहले आपको दिया हुआ है प्रथमो भागः, पहला भाग जो कि वरिष्ठोपाध्याय स्तरीय है। वरिष्ठोपाध्याय कहते हैं ट्वेल्थ क्लास को, बारहवीं क्लास को, उच्च माध्यमिक स्तर भी इसे कहा जाता है। तो इसमें आपका पहला बिंदु दिया है चंद्रालोकः। चंद्रालोकः में भी पहला बिंदु है प्रथमो मयूखः संपूर्णः। तो प्रथम मयूख आपको पूरा पढ़ना है। चंद्रालोक जयदेव की कृति है। उसके बाद आपका यहाँ पर दूसरा बिंदु दिया हुआ है द्वितीय मयूखतः, मतलब द्वितीय मयूख आपको पूरा नहीं पढ़ना है, उसमें से भी आपको जो पढ़ना है वो आपका यहाँ पर दिया हुआ है। तो उसमें आपको पढ़ना है दोष लक्षण विमर्शः। दोष लक्षण विमर्श पढ़ने हैं। निम्नलिखितानां दोषाणां सोदाहरणं विवेचनम, निम्नलिखित दोषों का सोदाहरणम उदाहरण के साथ विवेचन आपको तैयार करना है। तो वो दोष कौन कौन से हैं वो भी आपको यहाँ पर दिए हुए हैं। श्रुतिकटुः, च्युत संस्कृति, अप्रयुक्तम, असमर्थम, निहतार्थम, अनुचितार्थम, निरर्थकम, अवाचकम, भग्न प्रक्रमम, नेयार्थम, क्लिष्टम, अविमृष्ट विधेयांशः, विरुद्धमतिकृत, प्रतिकूलाक्षरम, कथितम, अधिकम, न्यूनम, अपुष्टार्थः। उसके बाद है दोषाश्रयाः, त्रिविध दोषांकुश निरूपणंच। तो इतना आपको द्वितीय मयूख से तैयार करना है। उसके बाद आपका यहाँ आगे दिया है पंचम मयूखतः। तीसरे बिंदु में आपको पंचम मयूख से क्या तैयार करना है, वो है अलंकार लक्षण विमर्श है। अलंकार के लक्षण पर आपको तैयार करना है। तो कौन कौन से हैं वो भी निम्नलिखिता अलंकाराणाम सोदाहरणम विवेचनम भेद रहितम, ये ध्यान रखना आपको अलंकारों के जो भेद हैं उनको नहीं करना, जो नाम यहाँ पर दिए हुए हैं केवल उन्हीं को तैयार करना है और उनके भी आपको भेद तैयार नहीं करने हैं। तो कौन कौन से हैं वो? छेकानुप्रासः, वृत्त्यानुप्रासः, लाटानुप्रासः, यमकम, उपमा, अनन्वयः, रूपकम, परिणामः, उल्लेखः, अपह्नुतिः, उत्प्रेक्षा, अनुमानम, काव्यलिंगम, तुल्ययोगिता, दीपकम, प्रतिवस्तूपमा, दृष्टान्तः, निदर्शना, व्यतिरेकः, सहोक्तिः, विनोक्तिः, समासोक्तिः, अर्थांतरन्यासः, विभावना, विशेषोक्तिः। तो ये आपको चंद्रालोक में से पढ़ना है और ये चंद्रालोक ट्वेल्थ क्लास के सिलेबस में भी चलती है, तो आप वो किताब लेकर भी तैयार कर सकते हैं। उसके बाद आपका यहाँ पर दूसरा पॉइंट है मेघदूतम। तो मेघदूत में से आपको पूर्व मेघ तैयार करना है, केवल पूरा मेघदूत नहीं, केवल पूर्व मेघ पढ़ना है, उत्तर मेघ आपको नहीं पढ़ना है। मेघदूत कालिदास की कृति है। उसके बाद यहाँ पर तीसरा आपका दिया है रघुवंश महाकाव्यम। रघुवंश महाकाव्य का आपको प्रथम सर्ग, केवल प्रथम सर्ग पढ़ना है उनतीस उन्नीस सर्गों में से, और रघुवंश भी कालिदास की कृति है। उसके बाद है आपका प्रतिमा नाटकम, ये नाटक है एक प्रतिमा नाटक, भास की कृति है, तो आपको ये पढ़ना है। उसके बाद आपका अगला पॉइंट है यहाँ पर छंदांसी। तो छंदांसी वृत्त रत्नाकरतः, वृत्त रत्नाकर एक पुस्तक आती है, उसमें से आपको निम्नलिखितानां छंदसाम लक्षणोदाहरणानि, निम्नलिखित छंदों के लक्षण और उदाहरण आपको तैयार करने हैं। तो वो छंद हैं आर्या, इंद्रवज्रा, उपेंद्रवज्रा, उपजाति, भुजंग प्रयातम, वंशस्थम, वसंत तिलका, मालिनी, द्रुत विलंबित, शिखरिणी, शार्दूल विक्रीडितम, मंदाक्रांता, स्रगधरा, दस अंकाः। तो आप ये मान करके चलिए कि आपके इस छंद वाले में से पांच प्रश्न आएंगे, क्योंकि दस अंक है, इसमें भी डेढ़ सौ क्वेश्चन ही आते हैं और प्रत्येक प्रश्न आपका दो नंबर का होता है। तो दस अंकाः दिया हुआ है, तो आपके छंद से पांच प्रश्न आएंगे। तो वो आप इन छंदों को अच्छे से तैयार करना कि ताकि आपका इन पांच में से एक भी प्रश्न गलत ना हो। उसके बाद यहाँ पर अगला जो भाग है वो है द्वितीय भाग, जो है शास्त्रीय स्तरीय है। शास्त्रीय स्तरीय है ग्रेजुएशन लेवल। तो इसमें से आपको क्या करना है, साहित्य दर्पण, केवल एक साहित्य दर्पण है जिसमें से आपका क्या करना है, द्वितीय परिच्छेदतः, तृतीय परिच्छेदतः, षष्ठ परिच्छेदतः। तो इन तीन परिच्छेदों में आपको जो जो तैयार करना है वो आपका दिया हुआ है। साहित्य दर्पण विश्वनाथ की कृति है।
तो द्वितीय परिच्छेद में से आपको क्या पढ़ना है? अभिधा, लक्षणा, व्यंजनाख्या, तिस्रः शब्द शक्तयः, तीनों शब्द शक्तियों को पढ़ना है। उसके बाद तृतीय परिच्छेदतः, तीसरे परिच्छेद से आपको क्या पढ़ना है? रसस्वरूपम, रसास्वादन प्रकारः, श्रृंगारादि रसानां लक्षणं, विभावानुभाव व्यभिचारी भावानां लक्षणम। साहित्य दर्पण दस परिच्छेद में लिखा हुआ है। दस परिच्छेद में से अभी आपके यहाँ पर कितने? तीन परिच्छेद का ही वर्णन दिया गया है। तो रस और रस के प्रकार, श्रृंगार आदि जो रस हैं उनका आपको तैयार करना है। विभाव, अनुभाव और व्यभिचारी भाव के लक्षण तैयार करने हैं। उसके बाद है षष्ठ परिच्छेदतः, छठे परिच्छेद से आपको काव्यस्य दृश्य श्रव्य भेदों, काव्य के दो भेद हैं, दृश्य श्रव्य, रूपक भेदाः, रूपक के भेदों का सामान्य परिचयः, नाटक लक्षणम, संधि भेदाः, नाटक में भी संधि के भेद और महाकाव्य लक्षणम, महाकाव्य का लक्षण। केवल इतना ही करना है, पूरा छठा परिच्छेद आपको नहीं पढ़ना, पूरा तीसरा परिच्छेद नहीं पढ़ना, केवल जितने बिंदु यहाँ पर दिए हुए हैं उन्हीं को पढ़ना है। उसके अतिरिक्त आप किसी भी वस्तु का, किसी भी प्रकार की सामग्री का अध्ययन नहीं करेंगे। उसके बाद आपका अगला आता है यहाँ पर शास्त्रीय स्तरीय में से दूसरा बिंदु, अलंकार शास्त्रस्य निम्नांकितानाम आचार्याणाम परिचयः। अलंकार शास्त्र के जो निम्नांकित आचार्य यहाँ पर दिए हुए हैं उनका परिचय आपको तैयार करना है। तो कौन-कौन से हैं वो? आचार्य भरतः, अभिनव गुप्तः, मम्मटः, विश्वनाथ कविराजः, भामह, पीयूषवर्ष जयदेवः, वामनः, कुंतकः, आनंदवर्धनः, क्षेमेन्द्रः, पंडितराज जगन्नाथः। तो आपको इनका सामान्य परिचय तैयार करना है, जिसमें से आपको इन्होंने कौन सी पुस्तक लिखी है वो, उसमें इनके काव्यों के लक्षण क्या हैं, काव्यों के भेद इन्होंने कितने मांगे हैं, तो इस तरह की कुछ आपको सामान्य जानकारी इन आचार्यों की तैयार करनी है। उसके बाद है शिशुपाल वध महाकाव्यम। तो शिशुपाल वध महाकवि माघ का लिखा हुआ है, इसका आपको केवल प्रथम सर्ग ही तैयार करना है। कादम्बरी, कादम्बरी में से आपको केवल कथामुख तैयार करना है, पूरी कादम्बरी नहीं पढ़नी, केवल कथामुख पढ़ना है। उसके बाद है मृच्छकटिकम, तो मृच्छकटिकम आपको तैयार करना है। तो इनके आपको छोटे-छोटे प्रश्न बना करके तैयारी करनी है, क्या-क्या इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं इस हिसाब से आपको तैयारी करनी है। उसके बाद आपका तृतीयो भाग, तीसरा भाग आता है आचार्य स्तरीय।
मतलब पोस्ट ग्रेजुएशन लेवल। तो पोस्ट ग्रेजुएशन लेवल में से आपका केवल केवल काव्य प्रकाश है। तो काव्य प्रकाश आचार्य मम्मट की कृति है और यह दस उल्लास में लिखा हुआ है। दस उल्लास में से आपको क्या करना है? प्रथम उल्लास संपूर्ण। तो पहला उल्लास आपको पूरा करना है, छोटा सा ही है, बहुत बड़ा उल्लास नहीं है ये। उसके बाद है अष्टमोल्लासतः मतलब आठवें उल्लास से आपको त्रयः गुणाः, त्रिषु गुणेषु दशानां गुणानाम अंतर्भावश्च। तो तीन गुण हैं और इन तीनों गुणों का जो दस गुणों, इन तीनों गुणों में ही दस गुणों का अंतर्भाव आपको तैयार करना है। पूरा काव्य प्रकाश नहीं पढ़ना, केवल पहला उल्लास आपको पूरा पढ़ना है और आठवें उल्लास में से भी आपको तीन गुण पढ़ने हैं और ये पढ़ना है कि आचार्य मम्मट ने दसों गुणों का समावेश तीनों गुणों में किस प्रकार किया है। तो ये आपका यहाँ पर सब्जेक्ट से रिलेटेड था, जो कि आपका वरिष्ठोपाध्याय स्तरीय यानी उच्च माध्यमिक स्तर का, शास्त्रीय स्तरीय, ग्रेजुएशन लेवल, आचार्य स्तरीय, पोस्ट ग्रेजुएशन लेवल का आपका यहाँ पर था। उसके बाद आपका जो चौथा इकाई आती है वो है शैक्षिक मनोविज्ञानम, शिक्षाशास्त्रम, शिक्षण विधि सामग्री, संगणक सूचनायाः तकनीकी सूचना अधिगमे उपयोगः। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट इकाई है और इससे आपके तीस प्रश्न आएँगे, तो आप इसको अच्छे से तैयार करना क्योंकि ये ज़्यादा कठिन नहीं होता है। जिसमें से आपको यहाँ पर शिक्षण पहला बिंदु दिया है, शिक्षण अधिगमे मनोविज्ञान महत्वम, शिक्षण अधिगम में मनोविज्ञान का महत्व, और इसमें आपको बिंदु दिए हैं अधिगमकर्ता, शिक्षकः, शिक्षणाधिगम प्रक्रिया और विद्यालय प्रभावशीलता, मतलब शिक्षण के अधिगम में मनोविज्ञान का क्या महत्व है, उसके भी आपको केवल इन चार बिंदुओं पर ही चर्चा करनी है, इन चार बिंदुओं को ही तैयार करना है। उसके बाद आपका यहाँ पर दूसरा बिंदु दिया है अधिगम कर्तृ विकासः, किशोराधिगम कर्तरी, केवल किशोरों के लिए तैयार करना है आपको। क्या क्या तैयार करना है? संज्ञानात्मकः, शारीरिकः, सामाजिक संवेगात्मकः, नैतिक विकासस्य प्रतिमानः एवं वैशिष्ट्यं च। तो आपको यहाँ पर संज्ञानात्मक विकास, शारीरिक विकास, सामाजिक संवेगात्मक विकास और नैतिक विकास के प्रतिमान आपको तैयार करने हैं और उसकी क्या-क्या विशेषताएं हैं वो आपको तैयार करना है। उसके बाद यहाँ पर तीसरा बिंदु दिया है शिक्षणाधिगम, शिक्षण अधिगम। इसमें आपको क्या तैयार करना है? उच्च माध्यमिक विद्यालयेषु विद्यार्थिनां कृते व्यवहारवादी, संज्ञानवादी, निर्मितिवादी संप्रत्ययाः। तो उच्च माध्यमिक विद्यालयों के विद्यार्थियों के लिए व्यवहारवादी, संज्ञानवादी और निर्मितिवादी जो संप्रत्यय हैं उनको आपको तैयार करना है। अधिगम सिद्धांत है, अधिगम के सिद्धांत तन्निहितार्थश्च, ये आपको तैयार करना है। उसके बाद दूसरा यहाँ पर अधिगम शिक्षण में दिया है किशोराधिगम कर्तुः अधिगम कर्तुश्च अधिगम विशेषताः एवं एषाः शिक्षणाय निहितार्थः। तो किशोरों के लिए अधिगम कर्ता और अधिगम के लिए जो भी अधिगम की विशेषताएं हैं और शिक्षण में उसकी क्या भूमिका है वो आपको तैयार करना है। उसके बाद आप यहाँ पर अगला बिंदु दिया है किशोराधिगम कर्तृ प्रबंधनम। किशोराधिगम कर्ता के लिए प्रबंधन क्या क्या है? मानसिक स्वास्थ्यम एवं समायोजन समस्यानां संप्रत्ययः, किशोर मानसिक स्वास्थ्याय संवेगात्मिका बुद्धिः तन्निहितार्थश्च, किशोर मानसिक स्वास्थ्य प्रोत्साहन प्रोत्साहनाय मार्गदर्शक प्रविधीनाम उपयोगः। तो किशोरों के जो मानसिक स्वास्थ्य है और उनके समायोजन की समस्याओं के जो संप्रत्यय दिए हुए हैं वो आपको तैयार करने हैं। किशोरों के मानसिक स्वास्थ्य और उनकी संवेगात्मक बुद्धि के लिए आपको तैयार करना है। किशोरों के मानसिक स्वास्थ्य को प्रोत्साहन के लिए जो यहाँ पर मार्गदर्शक प्रविधियों का उपयोग किया गया है वो आपको तैयार करनी है। उसके बाद यहाँ पर पांचवा बिंदु है किशोराधिगम कर्त्रे अनुदेशात्मक व्यूह रचनाः। तो आपको इसमें एक संप्रेषण कौशलम तदुपयोगश्च, संप्रेषण कौशल आपको तैयार करना है, कम्युनिकेशन स्किल, शिक्षणाविधौ शिक्षणाधिगम, शिक्षण विधि में शिक्षण अधिगम में सामग्रीणाम आयोजनम एवं उपयोगश्च, जो शिक्षण विधि के लिए या शिक्षण अधिगम के लिए जो भी सामग्रियों का समायोजन है और उसका क्या उपयोग है वो आपको तैयार करना है। और शिक्षण में आपको प्रतिमानाग्रिम संगठनम, प्रतिमान अग्रिम संगठन का प्रतिमान आपको तैयार करना है। वैज्ञानिक पृच्छा, सूचना प्रक्रम, सहकारी अधिगमश्च, कोऑपरेटिव लर्निंग आपको तैयार करनी है, प्रोसेसिंग आपको तैयार करनी है। उसके बाद है शिक्षणाधि शिक्षणाधारित निर्मितिवादी सिद्धांताः, तो आपको यहाँ पर निर्मितवादी सिद्धांत की भी तैयारी करनी है। उसके बाद यहाँ पर आपका छठा बिंदु दिया है सूचना संप्रेषण तकनीकी शिक्षा शास्त्र समाकलनं च। तो सूचना संप्रेषण तकनीकी आईसीटी में आपका क्या तैयार करना है, तो सूचना संप्रेषण तकनीकी आईसीटी संप्रत्यय आपको तैयार करना है। हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर एतयोः संप्रत्यय, हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर के संप्रत्यय, उनके क्या क्या कौन कौन से उपयोग हार्डवेयर में आते हैं, कौन कौन से सॉफ्टवेयर आते हैं, उन सबको आपको देखना है। प्रणाली उपागम अनुदेशन ये तैयार करना है। संगणक सहायता प्राप्त अधिगमः सी ए एल।
कम और उसके बाद है संगणक सहायता प्राप्तानुदेशनम सी ए आई आई सी टी शिक्षा शास्त्र समाकलनानां प्रभावित कारकाः। तो इस बार के संस्कृत के पेपर में जो आरपीएससी का भी तीन और चार, तीन से जनवरी से पेपर हुए थे, चार जनवरी को संस्कृत का पेपर था तो उसमें इन दोनों की फुल फॉर्म पूछी गई थी। तो आपके इन्हीं में से ही कुछ कुछ प्रश्न आ जाते हैं। तो इसीलिए मैंने आपको पहले भी कहा था कि सिलेबस आपको अच्छे से तैयार होना चाहिए। अब यहाँ पर आप देखिए कि ये सिलेबस किस प्रकार से डिवाइड किया गया है। ड्यूरेशन है आपकी थ्री आवर्स, तीन घंटे का आपका पेपर होगा, जो कि चार भाग में डिवाइड है, वो हमने यहाँ पर देख ही लिया है। पहला है knowledge of subject concern senior secondary level, मतलब वरिष्ठोपाध्याय स्तरीय, उच्च माध्यमिक स्तर पर आपके यहाँ पर पचपन प्रश्न पूछे जाएंगे जो कि 110 नंबर के होंगे। उसके बाद आपका दूसरा पॉइंट है यहाँ पर knowledge of subject concern graduation level, graduation level Shastri स्तरीय जो दिया था उसमें से भी आपके पचपन प्रश्न आएंगे जो कि 110 नंबर के होंगे। तीसरा बिंदु है यहाँ पर नॉलेज ऑफ सब्जेक्ट कंसर्न जो post graduation level, post graduation आचार्य स्तर, जिसमें कि आपको केवल काव्य प्रकाश पढ़ना है और इसमें से आपके 10 प्रश्न आएंगे जो कि 20 नंबर के होंगे। उसके बाद आपका चौथा भाग है यहाँ पर educational psychology, pedagogy, teaching learning material, use of computers and information technology in teaching learning. इसमें से आपके 30 प्रश्न आएंगे जो कि 60 नंबर के होंगे। इस तरह आपके टोटल प्रश्न हो जाएंगे 150, नंबर हो जाएंगे 300। अब यहाँ पर नोट दिया हुआ है, नोट में पहला नोट है आपका all the question in the paper shall be multiple type questions, मतलब आपके सारे एमसीक्यूज आने वाले हैं, आपको रिटर्न में कुछ भी तैयार लिखना नहीं है। उसके बाद दूसरा बिंदु है यहाँ पर negative marking shall be applicable in the evaluation of answers, मतलब निगेटिव मार्किंग होगी। और निगेटिव मार्किंग का क्या क्राइटेरिया है कि for every wrong answer one third of the marks prescribed for the particular question shall be deducted. अगर इसमें वन थर्ड है आपकी निगेटिव मार्किंग, अगर आपके तीन क्वेश्चन गलत होते हैं तो आपके तीन क्वेश्चन के नंबर नहीं कट करके चार क्वेश्चंस के नंबर कटेंगे। मतलब आपका तीन तो गलत है ही है, तीन गलत होने पर साथ में आपका एक सही प्रश्न भी गलत मान लिया जाएगा। अब एक्सप्लेनेशन क्या दी गई है रॉन्ग आंसर की, wrong answer shall mean an incorrect answer और मल्टीपल आंसर्स। रॉन्ग आंसर्स कब होगा आपका, या तो आपने का आंसर वो गलत हो या फिर आपने एक ही क्वेश्चन में दो आंसर, मल्टीपल आंसर्स, दो या दो से ज़्यादा आंसर्स आपने दिए हो, मतलब आपने ए वाला भी फिल कर दिया, बी वाला भी फिल कर दिया, तो ये मल्टीपल आंसर्स माने जाएंगे, तो ये भी आपके रॉन्ग आंसर ही माने जाएंगे और इसके मार्क्स भी डिडक्ट होंगे। तो ये था आपका आपका सिलेबस जो कि संस्कृत साहित्य का था, आशा है कि आपको यह सिलेबस अच्छे से समझ आ गया होगा। तो अब आप इसी सिलेबस के अनुसार तैयारी करना प्रारंभ कर दीजिए, ताकि आप जब तक परीक्षा की तिथि आए तब तक आप पूरी तरह से परीक्षा के लिए तैयार हों। धन्यवाद। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और आपके जितने भी स्टूडेंट संस्कृत साहित्य से तैयारी कर रहे हैं उन सभी को ये वीडियो शेयर कीजिए। जितना ज़्यादा आप इसे शेयर कर सकते हैं उतना ज़्यादा आप अपने इसे दोस्तों में शेयर कीजिए। फिर मिलते हैं हम एक अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जयतु संस्कृतम, जयतु भारतम।